अस्सलाम वालेकुम sabas best classes में आज हम इंशाल्लाह बहुत ही soft soft kofte ka salan या kofte की gravy बनाएंगे। ये रेसिपी आपको आपके डेली मेन्यू में बहुत काम आएगी। बहुत सिंपल और बहुत जल्दी बनने वाली रेसिपी है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हम आधा किलो boneless mutton means बग़ैर हड्डी का गोश्त लेंगे। इसे अच्छी तरह से साफ़ करके इसके छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे। चिकनाई वगैरह साफ़ कर लीजिए। अब इसके बाद एक कटी हुई प्याज डाल दीजिए इसमें और एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालिए, आधा टीस्पून काली मिर्च पाउडर डालिए और एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, दो से तीन टेबलस्पून हरा धनिया डाल दीजिए। आप चाहें तो दो से तीन हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, हरी मिर्च भी डालिए, ज़रूर अच्छी लगेगी। और फिर नमक टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिए। यहाँ हम एक टीस्पून डाल रहे हैं और एक टीस्पून garam masala डाल दीजिए। Garam masala powder हमने ऐड किया। इन सभी चीज़ों को मिलाकर पीस लीजिए। देखिए मैंने इन सभी चीज़ों को मिलाकर पीस लिया है, बहुत बारीक पीस लिया है। अब देखिए यहाँ पर सात टमाटर हैं और एक कटी हुई प्याज है। इन दोनों को मिलाकर हम पेस्ट बना लेंगे या पीस लेंगे। देखिए मिक्सर के जार में मैंने प्याज और टमाटर डाले और मैं इसे पीस लूँगी या फिर इसका पेस्ट बना लूँगी। देखिए यहाँ पर पेस्ट तैयार है। अब अब जो गोश्त पिसा हुआ था उसके आप बॉल्स बनाना शुरू कीजिए, मीन्स kofte बनाना शुरू कीजिए। अपने हाथों पर थोड़ा सा oil लगाइए या फिर अपने हाथों को अच्छी तरह से साफ़ धोइए और उस पर थोड़ा सा पानी लगा हुआ रहने दीजिए, फिर उससे आप बॉल्स बना लीजिए। देखिए इस तरह से आप सारे बॉल्स या kofte बना लीजिए। यहाँ पर मैंने सारे kofte बनाकर रख लिए हैं। अब एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल गरम कीजिए, अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए तेल। फिर आप इसमें ये kofte डाल दीजिए। Kofte डालकर हाई हीट हाई हीट पर मीन्स तेज़ आंच पर आपने इसे फ्राई करना है और शुरुआत में सिर्फ कढ़ाई को हिलाना है, चम्मच ना हिलाइए अंदर। अगर चम्मच हिलाएंगे तो ये kofte टूट सकते हैं, इसीलिए हमने सिर्फ कढ़ाई को हिलाना है। और कोशिश कीजिए कि ये नॉन स्टिक पैन में आप इसे तलें और जब ये अच्छी तरह से तल जाएं तब आप इन्हें निकाल लीजिए। शुरुआत में तो हम इसमें चम्मच नहीं हिलाएंगे, लेकिन जब ये थोड़े से पक जाएंगे तो तब आप इसमें चम्मच हिला सकते हैं। तो अच्छी तरह से तलने के बाद इसे निकालिए। फिर उसी तेल में आप एक टीस्पून अदरक लहसुन पेस्ट डालिए, इसे थोड़ा सा फ्राई कीजिए और फ्राई करने के बाद पाव टीस्पून इसमें हल्दी पाउडर डाल दीजिए, यानी वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर डाला, दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालिए। लाल मिर्च की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फिर इसमें डाल दीजिए टमाटर और प्याज का पेस्ट।
इसे भी पकने दीजिए, फिर उसमें नमक डाल दीजिए टेस्ट के हिसाब से। यहाँ मैंने वन टीस्पून डाला। इसे अच्छी तरह से तेज़ आंच पर पकाइए। कुछ देर ढक्कन ढक कर पकाइए, फिर आधा टीस्पून ज़ीरा पाउडर डालिए। आधा टीस्पून धनिया पाउडर डाल दीजिए। आधा टीस्पून काली मिर्च पाउडर डालिए। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और आधा टीस्पून garam masala powder इसमें ऐड कीजिए। सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए पकाइए, फिर उसके बाद इसमें तले हुए kofte डाल दीजिए, इसे मिक्स कीजिए और अब ढक्कन ढक कर इसे आप धीमी आंच पर सात से आठ मिनट के लिए पका लीजिए। और फिर इसका ढक्कन खोलिए, इसमें एक टीस्पून कसूरी मेथी को अपने हाथों से क्रश करके डाल दीजिए और इसे कुछ देर पकाइए। और अब हम इसमें डालेंगे ये हरा धनिया, थोड़ा सा हरा धनिया कट करके इसमें डालिए। ये हमारे kofte बिल्कुल तैयार है। आप इसे रोटी या चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। I hope कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और सिर्फ एक बार मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस कीजिए। इंशाल्लाह फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.